सो गाइज अब BRAY WYATT को लेके जो है कुछ फ्यूचर प्लान सामने आए हैं, जैसे कि भाई किस तरीके का उनका मास्क होने वाला है और साथ ही में ERICK ROWAN और ये क्या नाम है ERICK ROWAN और BO DALLAS का क्या स्टेटस है, वो कब आपको कंपनी में देखने को मिल सकता है, उसके बारे में कुछ अपडेट आई है तो वो मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ ही में बात करने वाले हैं और सरप्राइज रिटर्न्स के बारे में जो कि शायद आपको रॉयल रंबल में देखने को मिलने वाली है, और भी अपडेट्स है तो सब जानने के लिए वीडियो को एंड तक देख लो बिना स्किप किए। अगर आपने स्किप किया तो बहुत कुछ मिस कर जाओगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, को शेयर कर देना, क्योंकि चैनल पर आपको डब्ल्यू की न्यूज़ और देना मिलती रहती है। चल आज कमाल के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस अब बातें को शुरू कर लेंगे SMACKDOWN के VIEWERSHIP के साथ में। तो देखो भाई SMACKDOWN का जो एपिसोड था वो भाई काफ़ी बढ़िया एपिसोड था और स्पेशली जो लास्ट वाला मेन इवेंट सेगमेंट था वो तो भाई पूरा है ना मतलब मसालेदार था, पूरा एंटरटेन से एंटरटेनमेंट से भरा हुआ था, ठीक है ना। और तो VIEWERSHIP आई है 2.13 मिलियन व्यूअर्स, जो कि भाई मेरे हिसाब से अच्छी VIEWERSHIP है और वैसे भाई 2 मिलियन के आसपास ही रहती है SMACKDOWN की VIEWERSHIP। तो आप क्या थॉट्स आप बता सकते हो। ऐसा बात कर लेंगे स्टोन कोल्ड STEVE AUSTIN के बारे में। तो देखो भाई पिछले कुछ दिनों से यहाँ पे जो STEVE AUSTIN है वो अपनी भाई वर्कआउट की वीडियोस डाल रहे थे, जिसको देख के लोगों ने स्पेकुलेट किया कि वो शायद से WrestleMania के लिए ट्रेनिंग कर रहे हैं। लेकिन आज उन्होंने एक और वीडियो डाली है और उसमें उन्होंने ये बात क्लियर कर दी है कि वो सिर्फ यूं ही एक्सरसाइज कर रहे थे because उनकी जो बॉडी है वो शेप में नहीं थी, इसी वजह से वो ट्रेनिंग कर रहे। WrestleMania का इससे कोई लेना देना है नहीं। तो ऐसा तो भाई STEVE AUSTIN का मानना है, लेकिन मेरे को पता है कि WrestleMania से पक्का लेना देना तो है। आप क्या थॉट्स आप बता सकते हो। गाइस अब बात कर लेंगे और भी सरप्राइज रिटर्न्स के बारे में। तो देखो भाई अभी जो है ब्रॉन्सन रीड का नाम काफ़ी बार सामने आया है कि इनका रिटर्न जो है भाई काफ़ी जल्दी कंपनी में होने वाला है। वैसे अपडेट तो ये भी है कि इनके पास फिलहाल भाई दो ऑफर है, एक NJPW का और एक WWE का। तो देखो भाई दोनों में से कोई एक ऑफर एक्सेप्ट करके वो जो है किसी एक कंपनी में चले जाएंगे। लेकिन भाई जरा उसकी रिपोर्ट आई है कि ब्रॉन्सन रीड के अलावा भी यहाँ पे 10 और बंदे हैं जिनका ट्रिपल एच रिटर्न करवाना चाहते हैं और हो सकता है कि इनमें से कहीं का रिटर्न आपको जो है रॉयल रंबल में देखने को मिल जाए। ऐसा नहीं कि हर कोई जो है रॉयल SMACKDOWN में आएगा, आधे लोग जो है रॉयल रंबल में भी आ सकते हैं because triple H को वहाँ पे भी जो है कुछ सरप्राइज रिटर्न चाहिए। तो देखो भाई प्लान तो काफ़ी अच्छा है, let's see भाई कौन कौन रिटर्न करता है। भाई सब छोड़ा है, रॉक के रिटर्न करवा बढ़िया। गाइस अब बात कर लेंगे सर्वाइवर सीरीज की ओपनिंग और एंडिंग मैच के बारे में। तो अभी के हिसाब से भाई जैन उसकी तरफ से रिपोर्ट आई है और उनको ऐसा बताया जा रहा है कि जो ओपनिंग है वो होने वाले वुमेन्स के वॉर गेम्स मैच के साथ में और जो मेन इवेंट है वो होने वाला भाई मेंस का वॉर गेम्स मैच। तो फिलहाल के लिए तो ये लाइनअप ठीक ही है, अब बाकी पता नहीं भाई नेवर से नेवर वाली बात है तो कभी भी ये भी चेंज हो सकता है, ठीक है ना। गाइस अब बात कर लेंगे नेक्स्ट है फाइनल अपडेट के बारे में। तो ये जुड़े भाई BRAY WYATT को लेके। अब यहाँ पे भाई दो अपडेट है। पहली अपडेट है BRAY WYATT के मास्क को लेके। तो देखो भाई मास्क को लेके जो है फाइटबुल की तरफ से एक रिपोर्ट आई है और उनका ये कहना है कि डब्ल्यू जो है फिलहाल भाई प्लान करिए different looks for BRAY WYATT mask. मतलब उन्होंने भाई मास्क के लिए अलग अलग जो डिजाइन है, अलग अलग लुक्स जो है बना के तैयार रखे हुए हैं, वो उन सबको भाई ट्राई, ट्राई करेगी भाई कौन सा बढ़िया लग रहा है, कौन सा स्टोरी लाइन में परफेक्ट सूट कर रहा है। तो फिलहाल के लिए कुछ भी फाइनल नहीं है, लेकिन उन्होंने भाई काफ़ी ऑप्शन जो रखे हैं। तो वै-, वैसे भाई कोई नई बात नहीं है, डब्ल्यू हमेशा ऐसे ही करती है, बहुत सारे ऑप्शन रखती है फिर कोई एक फाइनल करके चलती है। तो यही है फिलहाल मास्क को लेके बात। काफ़ी जल्दी आ जाएगा वैसे मास्क, मुझे नहीं लगता ज़्यादा देर लगने वाली है। अब बात करते हैं ERICK ROWAN और बो डैलस के बारे में कट लेके देता। तो यहाँ पे देखो भाई बो डैलस और BRAY WYATT को, सॉरी बो डैलस और ERICK ROWAN को लेकर एक रिपोर्ट आई है ज़ेरा न्यूज़ की तरफ से और इस रिपोर्ट में ये बताया जा रहा है कि WWE ने जो है रिसेंट टाइम में बो डैलस एंड ERICK ROWAN को भाई जो कॉन्टैक्ट किया था, अब भाई किस चीज़ के लिए कॉन्टैक्ट किया था, कोई डील साइन किया फिर नहीं कि वो तो नहीं पता, लेकिन भाई कॉन्टैक्ट जरूर हुआ है, बातचीत जरूर हुई है। और दूसरी बात यह कि जो BRAY WYATT है वो भाई चाहते हैं, उनकी डिमांड है कि ERICK ROWAN और बो डैलस की जो इन्वॉल्वमेंट है ना वो प्रोग्रेसिवली होती है उनकी स्टोरी लाइन में और ये तीनों जो मिलकर साथ में काम करे, तो ये BRAY WYATT की डिमांड है। तो मुझे लगता है ट्रिपल एच पूरी कर ही लेंगे। वैसे फिलहाल इस वीडियो के लिए तो नोशन थी, मैं मिलता हूँ किसी नए किसी नए साथ में, टेक केयर।